इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे UPHESC Assistant Professor के जनरल नॉलेज की, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को डिस्कस करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, वन्य जीव संरक्षण 2020 के लिए लाइफ टाइम सर्विस पुरस्कार निम्नलिखित में से किसने जीता है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना था तो वो होना था विकल्प ए, थियोडोर भास्करन के द्वारा। भास्करन की जगह यहाँ पर भास्करन होगा, ठीक है, विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुख्यतः कितने प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो भारत में मुख्यतः आठ प्रकार की मृदा पाई जाती है, तो यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। दो का सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तीन, भारत में राष्ट्रीय मैरीटाइम समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पाँच अप्रैल को। तीन का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है चार, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भारत में कब लागू किया गया था? तो ये किया गया था आपका उन्नीस सौ बहत्तर में। चार का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पाँच, पृथ्वी और उसके पर्यावरण के संरक्षण के संदर्भ में निम्न में से किस किसे प्लस, प्लस फाइव समिट के नाम से भी जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपके द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन को प्लस फाइव समिट के नाम से। सही विकल्प पाँच का बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छः, महाराजा रणजीत सिंह का जन्म किस मिसल में हुआ था? तो ये हुआ था सुकर चकिया। छः का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सात, निम्नलिखित में से किसको मार्लो मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है? तो बताना है किसे मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है। तो ये कहा जाता है आपका विकल्प सी, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ को। अगला क्वेश्चन है आठ, इनमें से कौन डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के संस्थापकों में से एक थे? तो ये होंगे विकल्प बी, बाल गंगाधर तिलक। आठ का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नौ, द इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन थे? तो ये थे विकल्प सी, सुभाष चंद्र बोस। अगला क्वेश्चन है दस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित भारतीय जनजातियों का पश्चिम से पूर्व का सही क्रम चयनित कीजिए। पश्चिम से पूर्व की ओर चयनित करना है सही क्रम। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो होगा विकल्प सी, गारो सबसे पहले, फिर खासी, फिर जैंतिया और सबसे लास्ट में नागा, ठीक है ना, सी सही विकल्प हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है ग्यारह, इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो जो ग्यारह का सही उत्तर होगा तो ये होगा विकल्प डी, गांधी सागर अभ्यारण्य राजस्थान में नहीं मध्य प्रदेश में होगा। ग्यारह का सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बारह, इसमें पूछा गया है कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं अंतिम तौर पर निश्चित करने का कौन अधिकार रखता है? तो यहाँ पर जो बारह का सही विकल्प हो जाएगा तो ये होगा लोकसभा का अध्यक्ष। बारह का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेरह, इसमें पूछा गया है भारत के लिए संविधान बनाने के लिए सन 1922 में लोगों या जनता द्वारा स्वतंत्र रूप से चुने गए प्रतिनिधि निकाय की मांग किसने की थी? तो तेरह का सही विकल्प हो जाएगा ए, महात्मा गांधी के द्वारा। मोहनदास करमचंद गांधी पूरा नाम होगा इनका। अगला क्वेश्चन चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर होगा सही विकल्प सी, मूल कर्तव्य संविधान का भाग छः ए में नहीं दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर जो सही उत्तर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, इसमें पूछा गया है भारत कब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य बना था? इंडिया कब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का सदस्य बना था? ये हुआ पंद्रह का जो सही विकल्प हो जाएगा तो ये होगा उन्नीस सौ पैंतालीस, सही विकल्प ए हो जाएगा यहाँ पंद्रह का। अगला क्वेश्चन है सोलह, ज्वालामुखी के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य, कौन सा कथन सत्य हो जाएगा? तो सोलह का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, अर्थात केवल एक सही होगा। केवल एक में क्या दिया गया है? ज्वालामुखी की विस्तृत श्रृंखला वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन एवं हटाने की भूवैज्ञानिक समय में जिम्मेदार माना गया है। तो केवल एक सही होगा। जो दूसरा कथन है ये गलत हो जाएगा। यह प्रक्रिया पृथ्वी के सतह का तापमान स्थिर करती है, ये कथन गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सत्रह, गंगा एक्शन प्लान किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। सत्रह का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अठारह, किस राज्य सरकार ने सरकार की उपलब्धियों को प्रदर्शित करने के लिए वेब आधारित मंच प्रतिबिंब मार्च दो हज़ार सतारह में शुरू किया था? तो अठारह का सही विकल्प हो जाएगा कर्नाटक, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है उन्नीस, भारत ने किस देश के साथ संयुक्त सैनिक युद्धाभ्यास वज्र प्रहार 2021 किया था? तो ये किया गया था यूएसए के द्वारा, मतलब यूएसए के साथ। तो उन्नीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है बीस, फरवरी 2021 में अखिल भारतीय टेबल टेनिस संघ द्वारा घोषित महिला रैंकिंग में प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया था?
तो ये किया गया था अंकिता दास के द्वारा। बीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, निम्न में से कौन सा शोध वर्तमान परिस्थितियों के सुधार पर केंद्रित होता है? तो ये होता है एक्शन रिसर्च। इक्कीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बाईस, इसमें पूछा गया है जांच पड़ताल की प्रक्रिया से एकत्रित किए गए मूल आंकड़ों को क्या कहते हैं? तो जा, जांच पड़ताल से की प्रक्रिया से एकत्रित किए गए मूल आंकड़ों को कहा जाता है प्राथमिक आंकड़े या प्राइमरी डाटा। बाईस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तेईस, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एक संवैधानिक निकाय के रूप में अस्तित्व में आया, तो कब आया था ये? तो ये आया था विकल्प बी, सातवीं पंचवर्षीय योजना के काल में। तेईस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौबीस, विचार एवं कथनों का उत्कृष्ट संगठन करते हुए लिखने के कौशल का एक उदाहरण है, तो क्या होगा ये? तो ये होगा चौबीस का सही विकल्प सी, बोध या समझ। अगला क्वेश्चन है पच्चीस, मध्यांक की गणना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही होगा? क्या पूछा गया है? मध्यांक की गणना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही होगा? तो यहाँ पर जो पच्चीस होगा इसका सही विकल्प होगा विकल्प सी, केवल दो और तीन। दो और तीन में क्या है? प्रत्येक आंकड़ा महत्वपूर्ण है। तीन है, शुद्धता और विश्वसनीयता की आवश्यकता है। तो यहाँ पर सी सही विकल्प हो जाएगा पच्चीस का। अगला क्वेश्चन है, संगणक में शब्द एफटीपी का क्या अर्थ होता है? कंप्यूटर लैंग्वेज में एफटीपी का अर्थ बताना है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो होगा विकल्प बी, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। छब्बीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सत्ताईस, इंटरनेट के संदर्भ में बैंडविड्थ क्या है? तो ये होता है एक चैनल द्वारा प्रति यूनिट समय में ट्रांसफर बाइट्स की संख्या। बी सही विकल्प हो जाएगा सत्ताईस का। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में सोशल साइट नहीं है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा सी, याहू। जो याहू है ये गूगल के समान एक सर्च इंजन के तौर पे जाना जाता है। यह इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में सोशल साइट के तौर पर नहीं जाना जाता। फेसबुक जाना जाता है, इंस्टाग्राम भी जाना जाता है और ट्विटर भी जाना जाता है। आगे है संगणक के भंडारण के संबंध में शब्द टीबी का क्या अर्थ होता है? तो उनतीस का जो सही विकल्प हो जाएगा सी, टेराबाइट। कंप्यूटर लैंग्वेज में टीबी का अर्थ टेराबाइट हो जाता है। उनतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा।
अगला और जो जीके सेक्शन का अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आई आउटपुट डिवाइस है? तो आउटपुट होता है, मान लीजिए दोस्तों अगर हम मोबाइल या कंप्यूटर या टीवी में कुछ देख रहे हों और जो हमारे को दिखाई देता है उसे आउटपुट कहते हैं, क्योंकि वहाँ हमारे को दिख रहा है ना। या अगर मान लो हम कुछ टीवी में कुछ गाना सुन रहे हैं तो स्पीकर के द्वारा हमें कुछ सुनाई देगा तो उसको कहते हैं आउटपुट, ठीक है। जैसे कीबोर्ड इनपुट हो गया, माउस इनपुट हो गया, स्कैनर इनपुट हो गया, तो यहाँ पर तीस का सही विकल्प होना था B, speaker, speaker output device है, ठीक है। आगे हम देखते हैं, जो पिछले कल हमने एक वीडियो बनाई थी उसमें हमने कुछ प्रश्नों के उत्तर जल्दबाजी में गलत दे दिए थे, उनको देख लेते हैं कौन-कौन से वो प्रश्न थे। तो जो पहला प्रश्न था तो ये था, सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम है, ये किसका कथन है? प्रश्न संख्या इकतालीस की बात कर रहा हूँ। सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम है, ये किसका कथन हुआ था? तो ये होना था विकल्प सी शकराज का। हमने इसको गलती से ध्रुव स्वामिनी बता दिया था, ठीक है। अगला प्रश्न था सेवेंटी, कहाँ गया? हाँ, ये अंधा युग का वो कौन सा पात्र है जो अभिक्षिप्त जीवन जीने के लिए बाध्य था? तो ये था सत्तर का डी अश्वत्थामा। जो अंधा युग नाटक है इसमें अश्वत्थामा को पांडवों के पांच पुत्रों की हत्या करने के पश्चात और अत्याचारों करने के कारण भगवान श्री कृष्ण ने श्राप दिया था कि तुम मृत्यु को प्राप्त नहीं करोगे, तुम पूरी उम्र या जब तक पृथ्वी रहेगी तब तक दर बदर भटकते रहोगे और तुम्हारे शरीर से पीप निकलता रहेगा। तो ये शाप भगवान श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा को दिया था यहाँ पर, इसलिए सही विकल्प डी होना था और मैंने गलती से बी बता दिया था युत्सु, तो ठीक है ना, सेवेंटी का सही विकल्प डी हो जाएगा। तो इन प्रश्नों में आप सुधार कर लीजिएगा।
ये आपके आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर हम बात करें एलटी कमीशन या हिंदी जो हिंदी की कोई भी परीक्षा हो उसके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, एनटी नेट हिंदी के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक देखिएगा, ये महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र साबित होगा। तो चलिए वीडियो को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था, इजी प्रश्न था, उतना टफ नहीं था। पूछा गया था कि जो रसलीन का मूल नाम क्या था। तो जो रसलीन थे इनका मूल नाम था विकल्प डी सैयद गुलाम नबी। डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु की अकेली प्रतिभा ने ही हिंदी नाटक साहित्य, हिंदी नाट्यशास्त्र तथा हिंदी रंगमंच की स्थापना की। तो ये कथन किसका है? तो यहाँ पर जो कथन हो जाएगा तो ये था भारतेंदु जी के लिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, सुमित्रानंदन पंत ने अपने किस काव्य संग्रह को बाल कल्पना का दुधमुहा प्रयास कहा था?
तो ये कहा गया था वीणा के लिए। तैंतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौंतीस पूछा गया है, दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। यहाँ पर चौंतीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। और किसके द्वारा किया गया था? अज्ञेय जी के द्वारा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, किले में औरत किस कवि की कविता है? तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि ये क्या है, कविता विधा की रचना है। क्या है ये? किले में औरत। और किसकी रचना है? तो ये हो जाएगी आपके रघुवीर सहाय की रचना। पैंतीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छत्तीस, डॉक्टर गोपाल राय के द्वारा किस कृति को हिंदी का पहला उपन्यास माना गया है? यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, देवरानी जेठानी की कहानी जो उपन्यास है इसे डॉक्टर गोपाल राय के द्वारा हिंदी का पहला उपन्यास माना गया है। छत्तीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फांस उपन्यास का मूल कथ्य क्या है? तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि जो फांस है यह उपन्यास है और किसका है? संजीव जी का है। याद रखिएगा संजीव जी का उपन्यास है और इसका मूल कथ्य या विषय क्या है? तो ये होगा किसान आत्महत्या के बारे में इसमें जिक्र किया गया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन होगा अठतीस, इसमें पूछा गया है सचेतन कहानी की अवधारणा किस कहानीकार की है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी महीप सिंह। अठतीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित नाटक एवं नाटककारों का चयन कीजिए या सुमेलित कीजिए। तो चलिए मिलान करते हैं। तो यहाँ पर जो अभंग गाथा नाटक होगा ये हो जाएगा आपका नरेंद्र मोहन का। उसके पश्चात है ताले में बंद प्रजातंत्र, ये हो जाएगा विभू कुमार का। फिर है वायरस, ये हो जाएगा राजेश जैन का। और अंत में है इत्ता की आवाज़, तो ये होगा असगर वजाहत का। फिर से बता दूं, अभंग गाथा हो जाएगा नरेंद्र मोहन का, ताले में बंद प्रजातंत्र ये विभू कुमार का होगा। फिर है वायरस, तो ये हो जाएगा आपका राजेश जैन का। और सबसे अंत में है इत्ते की आवाज़, तो ये हो जाएगा असगर वजाहत का। और ये क्या है? ये नाटक और नाटककार हैं। अगला क्वेश्चन है चालीस पूछा गया है भारत दुर्दशा को निम्नलिखित में से क्या माना गया है? तो ये माना गया है विकल्प बी नाट्य रासक, ठीक है ना। चालीस का सही बी हो जाएगा। और ये किसकी रचना है? नाट्य भारत दुर्दशा, तो ये हो जाएगी भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना।
अगला क्वेश्चन है, सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम है, ये कथन किसका है? तो जो ये कथन है ये हो जाएगा इकतालीस का ए, ध्रुव स्वामिनी का। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, लंका की एक रात निबंधकार कौन है? जो रचना है लंका की एक रात, ये निबंध है और इसके निबंधकार का नाम हमें बताना है। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा कुबेरनाथ राय। बयालीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मिला तेज से तेज किस विधा की रचना है? तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना चाहिए कि ये किसकी रचना है। तो ये हो जाएगी सुभद्रा कुमारी की रचना। और किस विधा की रचना है ये? तो ये हो जाएगी आपकी जीवनी विधा की रचना, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है चवालीस, अपनी जमीन अपना आसमां की लेखिका कौन है? तो ये हो जाएंगे यहाँ पर रजनी तिलक। चवालीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कछुआ धर्म निबंध के लेखक कौन है? सबसे पहले तो याद रखिएगा ये निबंध है कछुआ धर्म और किसका है? विकल्प बी चंद्रधर शर्मा गुलेरी का। अगला क्वेश्चन है छियालीस, आप हुदरी किस साहित्यकार की आत्मकथा है? तो ये हो जाएगी सी रमणिका गुप्ता की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भरतमुनि के रससूत्र में प्रयुक्त निष्पत्ति का अर्थ उत्पत्ति किस आचार्य ने माना है? तो ये माना था विकल्प बी भट्ट लोल्लट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, किस आचार्य ने दृष्ट प्रीति और अदृष्ट कीर्ति को काव्य प्रायोजन माना है? तो ये माना यह है बामन के द्वारा। यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये है रीति के आधारभूत तत्व के रूप में बामन का कैसा दृष्टिकोण था? तो ये था विशुद्ध रसवादी, ठीक है ना। डी सही विकल्प हो जाएगा उनचास का। अगला क्वेश्चन है, चलती चाकी देख के दिया कबीरा रोए, दो पाटन के बीच साबुत बचाना कोई, काव्य पंक्तियों में कौन सी शब्द शक्ति है? तो ये हो जाएगी विकल्प सी व्यंजना शब्द शक्ति। अगला क्वेश्चन है इक्यावन, लुंजाइनस ने उदात्तता का विवेचन किस ग्रंथ में किया है? तो ये किया गया है ऑन the सब लाइन में। इक्यावन का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बावन, किस पाश्चात्य विचारक ने कला और सह, सहजानुभूति को अभिन्न माना है? तो ये माना गया था बेनेदितो क्रोचे के द्वारा। बावन का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तिरपन, नई समीक्षा के केंद्र में कौन है? तो जो नई समीक्षा के केंद्र में होगा तो वो हो जाएगी कृति। तिरपन का सही विकल्प बी हो जाएगा यहाँ पर।
अगला क्वेश्चन है, वस्तु, घटना, व्यापार, गुण, विशेषता, विचार आदि साकार निराकार पदार्थों और मानस क्रियाओं को कवि किसके द्वारा प्रत्यक्ष और इंद्रियग्राह्य बनाता है? किसके द्वारा बनाता है इंद्रियग्राह्य? तो ये बनाता है मिथक के द्वारा, मिथक के द्वारा नहीं, बिंब के द्वारा। यहाँ पर जो चौवन है सही विकल्प हो जाएगा इसका डी, बिंब के द्वारा ये सब इंद्रियग्राह्य बनता है। जब हम किसी की कल्पना करते हैं, मान लीजिए बोलते हैं कि वहाँ पर ऐसी आकृति है, ये कुछ है, तो ये बिंब के माध्यम से बनता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है पचपन, इसमें पूछा गया है प्रतीकवाद की सर्वप्रथम घोषणा किस विचारक ने की थी? तो ये की गई थी विकल्प सी, जीन मोरे के द्वारा। पचपन का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छायावाद पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो छायावाद पुस्तक ही इसके लेखक हो जाएंगे नामवर सिंह। अगला क्वेश्चन है, जाति का विनाश पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। तो जो जाति का विनाश पुस्तक है इसके लेखक हो जाएंगे विकल्प डी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है अट्ठावन, धर्मकथा पुरावृत्त या पुराकथा के लिए आलोचना की शब्दावली में किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है मिथक का। अट्ठावन का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उनसठ, इसमें पूछा गया है सर्वोदय और ट्रस्टीशिप के सिद्धांत किस दर्शन के आधार माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं एकात्म मानवतावाद की। उनसठ का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साठ, इसमें पूछा गया है ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा का क्या नाम है? तो ये हो जाएगा विकल्प डी, जूठन। अगर आपने अभी तक जूठन आत्मकथा को नहीं पढ़ा है तो अवश्य पढ़ेगा, बहुत ही हिला देने वाली आत्मकथा है ये जूठन, दलितों के ऊपर आधारित है। इसी प्रकार इनकी एक तुलसी राम जी की बहुत ही चर्चित आत्मकथा है मुर्दिया। ठीक है, मुर्दिया, उसको भी अवश्य पढ़ेगा, बहुत अच्छी आत्मकथा है ये दोनों। आगे है, उन्होंने सामान्य हृदय तत्व की सृष्टि व्यापनी भावना द्वारा मनुष्य और पशु पक्षी सबको एक जीवन सूत्र में बद्ध देखा है। तो ये कथन किसके लिए कहा गया है? तो ये कहा गया है रामचंद्र शुक्ल द्वारा जायसी के प्रति। इकसठ का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है बासठ, इसमें पूछा गया है विद्यापति की कविता का स्थापत्य श्रृंगारिक है, उसे आध्यात्मिक कहना खजुराहो के मंदिर में आध्यात्मिक कहना है। क्या है? विद्यापति की कविता का स्थापत्य श्रृंगारिक है, उसे आध्यात्मिक कहना खजुराहो के मंदिर को आध्यात्मिक कहना होगा। तो ये पंक्तियां किस लेखक की हैं या किस विद्वान की हैं? तो यह हो जाएगी डॉक्टर बच्चन सिंह की। बासठ का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है तिरसठ, इसमें पूछा गया है इनमें कोई संदेह नहीं कि कबीर को राम नाम रामानंद से प्राप्त हुआ, पर आगे चलकर कबीर के राम रामानंद के राम से भिन्न हो गए। ये कथन किसका था? तो ये कथन था आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। तिरसठ का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धान को गाम प्यार ते जानो, ज्ञान विषय रस बोरे, सूर सो बहुत कहे ना रहे रस, गुलर को फूल गुलर को फल फोरे। तो यहाँ पर इस पंक्ति में जो अंतिम पंक्ति है गुलर को फल फोरे, इसका क्या अर्थ होगा? तो जो ये पंक्ति है अंतिम, इसका अर्थ यहाँ पर निकलेगा विकल्प डी, ढकी छिपी बात खोलने से कही गई बात का आनंद समाप्त हो जाता है। 64 का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पैंसठ, इसमें पूछा गया है कामायनी का नौवां सर्ग कौन सा है? तो जो कामायनी का नौवां सर्ग था तो ये था ईड़ा। ठीक है, आपके लिए एक प्रश्न छोड़ देता हूं, आपको बताना है कामायनी का प्रथम और अंतिम सर्ग कौन सा है, उनका नाम आपको बताना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है छियासठ, निराला की राम की शक्ति पूजा किससे प्रेरित होकर लिखी गई है? तो छियासठ का सही विकल्प हो जाएगा कृतवास रामायण से। छियासठ का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिंदगी निष्क्रिय बन गई, तलघर अब तक क्या किया, जीवन क्या जिया। ये जो कवि की पंक्तियां हैं, किस कवि की पंक्ति होगी ये? तो ये हो जाएगी आपके विकल्प ए मुक्तिबोध की पंक्तियां। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर अड़सठ, इसमें पूछा गया है प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास पहले उर्दू में बाजार हुस्न के नाम से लिखा गया था? तो अड़सठ का सही विकल्प हो जाएगा सी सेवा सदन। अगला क्वेश्चन है 69, उसने कहा था कहानी का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था सन 1915 में। सही विकल्प यहाँ पर 69 का बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 70, अंधा युग का वह कौन सा पात्र है जो अभिशप्त जीवन जीने के लिए बाध्य है? तो ये हो जाएगा 70 का बी युयुत्सु। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 71, इसमें पूछा गया है मृदंगिया किस कहानी का पात्र है? तो ये हो जाएगा आपका रसप्रिया का, डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है 72, वैद्य जी किस उपन्यास के पात्र हैं? तो ये थे विकल्प सी राग दरबारी उपन्यास के पात्र। अगला क्वेश्चन है 73, इसमें पूछा गया है पिता गए माता गई गुरुदेव गए, कंधे से कंधा भिड़ाकर प्राण देने वाला चिर सहचर सिंहरण गया। चंद्रगुप्त नाटक में यह कथन किसका था? तो ये कथन हो जाएगा विकल्प ए चंद्रगुप्त का।
अगला क्वेश्चन है, इस देश की प्रजा के हृदय में कोई स्मृति मंदिर बना जाने की शक्ति आप में है, पर यह सब तब हो सकता है कि वैसी स्मृति की कदर आपके हृदय में भी हो। इन पंक्तियों के लेखक कौन होंगे? तो ये होंगे विकल्प बी, बालमुकुंद गुप्त। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, इसमें पूछा गया है, भाइयों अब तो नींद से जागो, अपने देश की सब प्रकार से उन्नति करो, जिसमें तुम्हारी भलाई हो वैसी ही किताब पढ़ो। यह कथन किस निबंध से लिया गया है? तो ये लिया गया है विकल्प सी, भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है। सेवेंटी फोर का सही विकल्प सी हो जाएगा और ये भारतेंदु जी की रचना है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, श्रद्धा ग्रहण करने की भी एक विधि होती है। मुझसे अभी सहज ढंग से श्रद्धा ग्रहण नहीं होती, अटपटा जाता हूँ, अभी पार्ट टाइम श्रद्धेय ही हूँ। ये कथन किस निबंध से लिया गया है? तो ये लिया गया है विकल्प सी, विकलांग श्रद्धा का दौर। सेवेंटी सिक्स का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है, यह कथन किस आलोचक की स्थापना से लिया गया है? तो ये लिया गया है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की आलोचना से। सेवेंटी सेवन का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी एट, कुत्ते की आवाज रपट किस कृति में संकलित है? तो ये हो जाएगा सेवेंटी एट का सी, ऋणजल धनजल। अगला क्वेश्चन है, ब्रेख्त और एक उदासनगर शीर्षक अध्याय किस पुस्तक में है? क्या है ब्रेख्त और एक उदासनगर शीर्षक किस अध्याय की पुस्तक से लिया गया है? तो सेवेंटी नाइन का सही विकल्प सी हो जाएगा, चीड़ों पर चांदनी। अगला क्वेश्चन है, विष्णु प्रभाकर को आवारा मसीहा लिखने में कुल कितना समय लगा था? तो ये लगा था कुल चौदह वर्ष। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा एटी का। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर एटी वन, किस विद्वान ने सर्वप्रथम आर्य भाषाओं के अध्ययन की ओर भाषा वैज्ञानिकों का ध्यान आकृष्ट किया था? तो ये किया था विकल्प ए विलियम जोन्स के द्वारा। एटी वन का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटी टू, किस भाषा को प्राकृत और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है अपभ्रंश को। एटी टू का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटी थ्री, हिंदी की मूल उत्पत्ति किस अपभ्रंश से मानी जाती है? तो ये मानी जाती है शौरसेनी अपभ्रंश से। एटी थ्री का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एटी फोर, बघेली बोली की बघेली बोली को अवधि की दक्षिणी शाखा किसने कहा था? तो ये कहा था हरदेव बहारी के द्वारा। एटी फोर का सही विकल्प ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ब्रजबोली किस भाषा का एक कृत्रिम रूप है? तो ये हो जाएगा बांग्ला का कृत्रिम रूप। 85 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उच्चारण स्थान के आधार पर छह ध्वनि कैसी ध्वनि है? तो ये हो जाएगी तालव्य। 86 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 87, राजभाषा आयोग की सिफारिशों पर विचार करने के लिए संसदीय समिति का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो 87 के अंतर्गत यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा 344। अगला क्वेश्चन है 88, नागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? तो ये हुआ है ब्राह्मी लिपि से। 88 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 89, प्राचीन नागरी का दक्षिणी भारत में क्या नाम है? तो ये हो जाएगा विकल्प सी, नांदे नागरी। 89 का सही विकल्प सी हो जाएगा दोस्तों। हाँ, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए, वहाँ पर मैं इस पीडीएफ को सेंड कर दूंगा। हाँ, व्हाट्सएप ग्रुप में भी सेंड कर दूंगा, दोनों से जुड़ सकते हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन है 90, उदंत मार्तंड पत्र में खड़ी बोली का उल्लेख किस नाम से किया गया था? तो ये किया गया था मध्यदेशी भाषा के साथ। 90 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 91, हिंदी प्रतीप के संपादक कौन थे? तो ये थे बालकृष्ण भट्ट। दोस्तों वीडियो के अंत तक इस वीडियो को अवश्य देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपके लिए एक टेस्ट, टेस्ट सीरीज को लाया हूं, जिसमें आपको एक कोर्स मिल जाएगा कंप्लीट। अगर आप चाहते तो उससे संपर्क करिएगा, उसका लास्ट में आपको एक वीडियो चला के दिखा दूंगा मैं आप। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं 92, हिंदी के प्रचार प्रसार में योगदान के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन सी संस्था गठित की गई थी? तो ये की गई थी बिहार राष्ट्रभाषा परिषद पटना। 92 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 93, महावीर प्रसाद द्विवेदी से पूर्व सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? श्याम सुंदर दास। 93 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 94, a sketch of Hindi literature के लेखक कौन होंगे? एडविन ग्रीव्स। 94 का सही विकल्प डी हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, ढोला मारू रा दूहा में ढोला के पिता का क्या नाम था? दोस्तों कितना सुंदर प्रश्न है, देखिए ये बड़ा ही गजब का प्रश्न था ये तो। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाना था तो वो था विकल्प बी, राजा नल। 95 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 96, गोरखनाथ का समय 11वीं शती किसने माना है? तो जो गोरखनाथ का समय 11वीं शती माना था, अधिकतर बच्चों ने ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल कर दिया होगा, पर इसका सही विकल्प था डी, पीताम्बर दत्त बर्तवाल। 96 का विकल्प डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है 97, इसमें पूछा गया है नाथपंथ सिद्धों की परंपरा से ही छंट कर निकला है, तो ये किसका कथन था? तो ये था आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। 97 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 98, दक्षिण के आलवार संत किस भाषा से संबंधित माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं राम भक्ति शाखा से। 98 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 99, तुलसीदास की निम्नलिखित कृतियों में कौन सी कृति कांडों में विभाजित नहीं है? तो ये होना था विकल्प ए पार्वती मंगल। अगला क्वेश्चन है 100 और अंतिम प्रश्न है, श्री रामानुजाचार्य किस भक्ति से संबंधित थे? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना था 100 का, तो वो होना था इनमें से कोई नहीं। ना वो दासी भाव से संबंधित थे, ना सखी भाव से और ना दाम्पत्य भाव से। ठीक है, तो 100 का सही विकल्प डी हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, अगर आप लोगों ने भी ये एग्ज़ाम दिया था UPHESC Assistant Professor का, तो आप बताइएगा आपके कितने प्रश्न ठीक हुए हैं, ठीक है ना। तो ठीक है, यहाँ पर अपनी वीडियो को समाप्त कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।